हलो दोस्तों जो EDC प्रोब्लेम आता है और गाड़ी का पीकप टूर जाता है गाड़ी का पीकप नहीं लेता है वो इसका कारण से भी होता है यह देखिए यह पत्ती मैंने फिल्टर चेंज यह पाम मारे पंप से तेली नहीं उड़ रहा था ठीक है यह पत्ती बैंड हो जात अठाना पड़ता है यह देखिए यह स्क्रो गिर गिया है यह देखिए यहां पर रहता है यह पत्ती बूरा है वहां पर चिपक के रहाएगा एकदम इसको बढ़ियां से लगाना चाहिए यह देखिए अब डीजल फिल्टर चेंज करने का बाद अगर पंप मार रहे पंप हाड नहीं हो रहा तो मेरा इस वीडियो को देखिए और मैं पूरा भरोसा देता हूँ आप करा पंप हाट हो जाएगा यह पत्ती हमेशा बैंड होते रहता है यह मैं दस गाड़ी का कर चुका हूँ तो आप लोग भी इसको चेक करके देख सकते हैं इसके लिए आपका एडिसी सिंगनल देगा और एक योल बत्ती होता है वो भी बगलवला चल जाता है उसका भी नाम भोल जा रहे हैं मैं आपक और दोस्तों वीडियो को स्कीप मत करना वीडियो को पूरा देखना कैसे क्या कर रहा है ठीक है और वीडियो अच्छा लगेगा तब ही लाइक यह करो ठीक है मैं जवर्दस्ती लाइक करने नहीं बूला हूँ अब लोगों के लिए बहुत मैनद करते हैं अब लोग अगर चाहते हैं तो मुझे लाइक कर सकते हैं वह आप लोग का मरजी है इसको पत्ती को पुरा बीज में दिये कि और इसक्रू को टाइट करना चाहिए ठीक है लिए पांप मारें है तेल कैसे पेगे वह देखिये पत्ती पुरा सीधा बढ़ लिए पूरा तेल फिसकारी मार के विरा लग गया वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करो कमेंट करो शेयर करो पर मुझे थोड़ा सपोर्ट करो ब्रो अब लोग अपना दोस्तों को मेरा च शेयर कर दो मेरा वीडियो शेयर कर दो अब फेस्बुक पे मेरा आर ये ब्लॉक पेज है तो हाँ जा कि आप फॉलो कर सकते हैं मेरा फेस्बुक में आप लोग आके कमेंट कर सकते हैं मुझे और खुब जल्दी मैं इस्टाग्राम का लिंक दे दूँगा आप लोग अगर तीन अज़ा सब्सक्राइबर पूरा कर दिये तो यहां से आप ब्लेडिंग कर सकते हैं यार चुड़ा सकते हैं ठीक है है देखिए पंबने से तेल आरा